हेलो अब्रीवन वेल्कम बैक टो लियूंबालो जी क्लास नमबर 129 आज हम लोग स्केलेटल सिस्टम का एक बहुत छोड़ा सा टॉपिक से समय बोन्स डिसकस यहां पर करेंगे चलिए शुरुवात करते हैं देखो सेसमय बोन्स समझने से पहले हम एक छोड़ा सा टॉपिक सम माँ पर मशल अब भी मसल डियरेक्टल से अटेच नहीं होता पहले मशल से होता है टेंडन ओर टेंडन फिर अटेच होता है बोन से जैसे मेरे Capeco देखेत कि आब जरुपिका मेरा हात यह मूववोमेंट कर रहा है है इस इस मूववमेंड is because of this मसल पूल अब यह मसल जो यहा प्रेजन्ट ओगा पहले Tendon और ये Tendon एक तरफ बोन से अटेच्छ होता है तो एक तरफ मस्ले से अटेच्छ होता है. एक और फिगर दिखाता हूं मैं आपको यहां पर देख लिए यह biceps muscle आपको show कर रखा है हमने यहां पर भी muscles पहले tendon से attach हो रहा है उसके बाद में यह bones attach होता है ध्यान रखना tendon एक connective tissue रहता है यह exact figure जो अपने को दिखाई देता है tendon कुछ इस तरह से white color का tissue होता है यह tendon white इसलि देखिए sesam oid word कहां से बना है सबसे पहले यह word बना है sesam sesam का मतलब क्या होता है sesam का मतलब होता है sesam के seeds तो तो तिल के बीज होते है न वहां से हमने word उठाया sesam और oid oid का मतलब होता है उसके जैसा जहां पर भी आपको यह oid word मिलेगा न तो समझ लीजेगा यह किसी अगर आप देखो कि बहुत चोटी-चोटी सी मिलीमिटर की साइज में यह बॉन्स प्रेजेंट होती है इसलिए हम इन्हें sesamide bones कहते हैं सबसे खास पात चोईस की यह है कि यह टेंडन के ossification से बनती है what is ossification? ossification is bone का formation जब भी tendon के अंदर जो ossified tissue यानि कि जो bone के अंदर tissue होता क्यों है? देखो क्या होता है कि tendons जो होता है टेंडन बेसिकली वो structures है जिन पर सारा load आता है movement के वक्त अब कई बार बहुत से cases में ऐसे cases में जहां पर movement के वक्त बहुत जादा friction या बहुत जादा खीचाव या बहुत जादा दबाव आए यानि tension या को physical stress या friction ऐसे areas में जह जहां पर बहुत ज्यादा यह present होता है वहां पर जो टेंडन होता है वह ऑसीफाय होकर क्या बन जाता है बोन और वहीं पर सेसमोइड बोन का फिर formation होता है यह figure देखो आप इस figure में हम आपको दो चोटी चोटी बोन दिखा रहे हैं यहां पर यह दोनों सेसमोइड बोन्स है किन एरियाज में जहां पर आप अच्छा खासा friction होता हो टेंशन डवलप रहता हो ज्यादा या फिजिकल स्टेस होता हो उन एरियाज में सेसमोइड बोन्स के डवलप होने के चांसेज ज्यादा रहते हैं not always completely ossified ऐसा है नहीं है कि हर बार हर सेसमोइड बोन completely ossified होती हो मैं टेंडन है टेंडन के अंदर दीरे दीरे जब ossification होने लगता है तब बनता है सेसमोइड बोन तो कई बार complete ossification नहीं होता person to person number of sesame bones vary कर सकती है जैसे मैंने पिछे आप जो आपको picture दिखाया था तो वह जो सेसमोइड बोन्स जो मैंने आपको palm area में दिखाई थी ज़रूरी नहीं है कि वह सब के अंदर present हो कुछ लोगों में present होती है कुछ लोगों में present नहीं होती इस figure में देखो आप यहाँ पे भ diameter रहता है इनका बट एक exception है पटेला पटेला ऐसा बोन है जिसका size थोड़ा बड़ा है पर वो सेसमोइड बोन का example होता है फंक्षन क्या हो जाएगा बस टेंडन को वेर और टियर से बचाना टेंडन टेंडन जहां पर ज्यादा friction या ज्यादा पटेला बोन यहाँ पे देखिए यह muscle है quadriceps muscle बोलते हैं इसको अब देखिए यह quadriceps muscle पहले एक tendon से attached है और tendon से बाद में यह पटेला के साथ में attached है अब जब भी आप movement करते हो थाई का ठीक है तो जब भी आप अपना नी को band करते हो या वापस खोलते हो, ऐसा movement करते हो जब आप नी का आगे पीछे की तरफ, तो यह quadriceps muscle का movement होता है, तो quadriceps muscle यहाँ पर ध्यान से सुनिए आप एक बार, कि समझों यहाँ पर patella bone नहीं है, तो अगर यह patella bone नहीं होगा, तो यह patella bone की absence में tendon जाके सीधा attach किसे होगा, यहाँ पर नीचे वाली bone यानी femur bone के साथ में, अब जब यह नीचे यहाँ पर attach होगा, तब यह जो है और और पीछे की तरफ जाएगा, पटेला की वज़े से क्या हुआ, पटेला की वज़े से यह tendon आगी की तरफ है, यह देखिये, यह पटेला की वज़े से, जो मैं blue में show कर रखा हूं, यह position पटेला की वज़े से है, और जो red में show किया है, मैंने वो position है, पटेला की absence में, अब पटेला नहीं होता है तो टेंडन थोड़ा और पीछे जाके जुड़ता है पटेला की प्रेजेंस में थोड़ा आगी की तरफ आके जुड़ता है तो जब थोड़ा आगी की तरफ आके जुड़ा तो जॉइंट को movement को और space मिला तो ये फायदा रहता है पटला sesamoid bone का इसी को मैं पढ़ता हूँ देखिए the presence of a bone embedded in tendon यानि sesamoid bone की बात कर रहा है वो serves to hold the tendon slightly further away from the center of the joint उस sesamoid bone की वज़े से पटला की वज़े से जो tendon है वो joint के center से थोड़ा और दूर जाकर attach हुआ है जिसके वज़े से थोड़ा और space मिल गया हमें जिससे हम अराम से knee का movement कर सकते हैं तो ये reason है कि क्यों पटला नाम के एक sesamoid bone का formation वहाँ पर होता है और क्यों tendon ossify होकर form करते हैं पटला की बात करता हूँ देखे पटला जिसको हम knee cap भी कहते हैं ये सबसे largest sesamoid bone है जो present होती है human beings में sesamoid bone में मैं भी कहा था कि जरूरी नहीं है कि हर sesamoid bone सब के अंदर present हो बट पटला एक ऐसा sesamoid bone है जो हर individual के अंदर present होगा कोई individual ऐसा नहीं है जिसमें पटला absent हो ये figure है नी के अंदर present होता है पटला और वो भी anterior side में ये एक पटला का figure हो गया कुछ इस तरह से triangular bone है ये ये ऐसा triangular bone है ये पटला जिसमें apex हो गया नीचे की तरफ ठीक है इसको apex बोल सकते हो और base हो गया उपर की तरफ knee joint के anterior side में present है ये और ये जिस muscle में प्रेजेंट होती है उस muscle का नाम है quadriceps femoris, quadriceps femoris की muscle के tendon के ossification से बनता है पटला bone और ये figure जो मैंने आप भी आपको थोड़ी दिर पहले show कियाता है तो this is all about sesamoid bone बस इससे ज़्यादा detail में अपने को जाने की ज़रुत नहीं है नीट के exam के लिए आपको जो main इसमें याद रखना है वो याद करना है sesamoid bone का example जो है patella और या फिर largest bone largest sesamoid bone तो answer होगा patella और जो need question आता है वो ये है कि जो sesamoid bone है वो किसके ossification से बनता है तो अपना answer होगा tendon बस that's it for today thank you very much for watching us keep studying hard just अपने concepts पर focus कीजे thank you very much